अगले महीने बिहार में होगी P.H.E.D. में इंजीनिरिंग समेत 784 पदों पर नियुक्तियां नौकरी की तलाश कर रहे युवाओं के लिए एहम सूच्टा P.H.E.D. में जनवरी 2021 तक कुल 784 पदों पर समविदा पर नियुक्ति होगी इन में जूनिर इंजीनिर के 500 और असिस्टेंट इंजीनिर के 88 पद शामिल है इसके लिए पैनल तयार कर लिया गया है और 500 जूनिर इंजीनिरों की में रिटलिस्ट जल्द निकाली जाएगी माई 88 असिस्टेंट इंजीनेरों का पैनल तयार करने के लिए स्क्रूटीन शुरू कर दी गई है दूसरी ओर विभाग ने केमिस्ट के 33 असिस्टेंट के 30 और लाब असिस्टेंट के 125 यानि कुल 196 पदोपर्स थाई न्युक्ती करने का फैसा सुनाया है प्रजा कर आवेदन कर सकते हैं बांका के जैष्ट गौरवनाथ मंदिर में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास जैष्ट गौरवनाथ एक श्रिव मंदिर है जो चांदर नदी के पस्षिब में एक पहाड़ी परस्थित है अकसर श्रिवरात्री को यहां मेले का आयोजन होता है रजान प्रखंड के रूपसा गाउं में काली मंदिर और मादुरगा की प्राचीन मंदिर है इसके लावा चुतेश्वर नाथ मंदिर चुटिया ग्राम में है यहां एक गुफा है और पत्थरों पर रथ के पहिये के निशान भी देखने को मिलते हैं माना जाता है यहां कभी प्राचीन समय में युद्ध हुआ था असिस्टेंट प्रिफेसर पद के लिए आवेदन भरने की तारीक बढ़ी आगे मिली जानकारी के नुसार चात्रों की मांग को देखते वे बिहार राज्य विश्विद्याले सेवा आयोगनी असिस्टेंट प्रिफेसर न्युक्ति के लिए ओनलाइन आवेदन करने की तारीक 10 दिसंबर तक बढ़ा दी है वहीं आवेदन की हाड कॉपी को अब 30 दिसंबर शाम 5 बजे तक भेज़ा जा सकेगा बुधवार तक करीब 48,000 लोग आवेदन कर चुके है थे आपको बता दे इन पदों के लिए 21 सितंबर से आवेदन की प्रोक्रिया शुरू करवा दी गई थी जो की अब 10 दिसंबर तक जारी रहने वाली है धियान रहे ओनलाइन आवेदन की हाड कॉपी दस तावेजों के साथ आयो को डाक के जरिये 24 दिसंबर तक भेज़ी जाने प्रोक्रिया सुसरी जारी के जान कारिक के अनुसार ब्हार में बीतिय दिन के पिछले 24 गटे में कौल पिला कर 571 नए मरीजों की पुष्टि की गई गया जिसके बाद बिहार में प्रभावीतों की संख्या बढ़कर 237 kingdom उन्चास पर पहुँच गई है इसके साथ ही अगर हम टॉप तीन जिलोग की बात करें तो राजधानी पटना में 187 नए मामले सामने आए हैं मुझफरपूर में 32 मामले सामने आए हैं वहीं सहरसा में 33 मामले की पुष्टी हुई है बिहार पुलिस में तबादले के नए नियम हुए जारी बिहार पुलिस में तबादले को लेकर नया नियम जारी क्या गया है पुलिस में वर्तमान समय में अवधीपूर्ण प्रोनती अनुकमपा प्रशासनिक और सिवानर्वित्य के आधार पर तबादले का प्रावधान है ह इसको लेकर मंजूरी दे दी है इसके रहत अबधी पूर्ण होने की आधार पर तबादले की प्रक्रिया प्रत्तेक वर्ष जन्वरी से माई के बीच पूरी कर लेनी है ADG विधी विवस्था अमित कुमार ने तबादले को लेकर एकाई रेंज और जिलो को पत्र लिखा है का काम पूरा हो जाएगा पहले के मुकाबले अब लोगों को 50 रुपए भी कम देने होंगे बता दे कि पहले लर्निंग लाइसेंस बनाने के लिए 790 रुपए लगते थे लेकिन अब 1 दिसंबर से यह शुरु घटकर 740 रुपए लग रहे हैं इसके अलावा आवेदक मनपसंद तिथी का स्लोट भी बुक करा सकते हैं आपकी चैन की गई तिथी पर ड्राइविंग परिक्षा देने के लिए आना होगा इसमें बहानों के विशे में ओनलाइन परिक्षा ली जाती है परिणाम ओन दे स्पोर्ट मिलता है प्रतेक प्येसी में उपलब्ध करवाया जाएगा कोरोना वाक्सीन कोरोना के इस माहौल में वाक्सीन बनाने की कवायद तेज है वहीं वाक्सीन को जल्द से जल्द देश के हरकोने तक पहुचाने की पहल भी शुरू कर दी गई है जिसके बाद अब बिहार में कोरोना वाक्सीन को प्रतेक प्राथमिक स्वास्त केंद्र पर उपलब्ध कराये जाने का निर्ण लिया गया है स्वास्त विभाग इसको लेकर तयारी में जुट किया है वाक्सीन आते ही प्रत्तेक पीएच्सी में उपलब्ध करवाने की कोशिश की जाएगी जोने से वाक्सीन एकत्रकर टीका करन करमियों द्वारा कोल्ड चेन को मिंटेन करते वे प्राथमिक स्वास्थ केंदर तक वाक्सीन की उपलब्धता सुनिश्चित की जाएगी आपको बता दे केंद्र सरकार द्वारा कोरोना वाक्सीन उपलब्ध कराने के पूर्व स्वास्त वभाग ने उसके वित्रन की विवस्ता को दुरुस्त करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है फ्रंट लाइन वर्कर्स को वाक्सीन देने के लिए डेटाबेस का काम हुआ शुरू कोरोना वाक्सीन आते ही इसे सबसे पहले फ्रंट लाइन वर्कर्स को देने की योजना की तहत काम शुरू हो गया है जिसके तहत हाली में स्वास्तव भाग के निर्देश पर सभी जिलों में कोरोना से बचाव को लेकर सबसे आगे की पंक्ती में कारे कर रहे कर्मियों को टीका लगाने की तैयारी शुरू कर दी गई है इसके लिए सभी जिलों के सिविल सर्जण को निर्देश दिया गया है कि वे अपने-अपने जिले में कोरोना वारियर्स का डेटावेस तयार करें ताकि यहाँ आकलन आसानी से किया जा सके कि पहले चरन में कितने वैक्सीन की जरुरत होगी केंदर सरकार से मिलने वाली कोरोना वाक्सीन की पहली खेप का इस्तमाल इनके लिए ही करवाने का फैसला सुनाय गया है आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे नंदलाल बोस की नंदलाल बोस का जन्म बिहार के तारापुर में साल 1882 को हुआ था नंदलाल बोस आधुनिक भारतिय कला के अग्र दूतों में से एक थे और प्रसांगिक आधुनिकता बाद के प्रमुख व्यक्ती थे रबिंदरनाथ टेगोर के शिश्य बोस को उनके भारतिय शैली के लिए जाना जाता था वे 1922 में शांती निकेतन के कलाभवन के प्राचारे बने वो टेगोर परिवार और अजंता के भित्ती चित्रों से प्रभावित थे उनकी ख्लासिक खृतियों में भारतिय पौरानिक कथाओं महिलाओं और ग्राम जीवन के दृश्यों के चित्र शामिल है आज कई आलोचक भारत के सबसे भेध्वपूर्ण आधुनिक चित्रों में से उनके चित्र को मानते हैं भागलपूर में जहा चलाने की योजना पर काम हुआई शुरू भारतिय अंतर दश्य जल्मार्ग प्रादिकरण ने हाल ही में जहाद चलानी की योजना पर अपना फैसला सुनाया है जिसके तहत प्राधिकरन ने विक्रम शिला सेतु के पश्चिमी हिस्से में लगभग एक किलोमेटर दूर दियारे को बीचो बीचो काट कर जहाद चलानी का निर्ने लिया गया है हालाकि जिस जगे पर जहाद चलानी की योजना बनाई जा रही है उस जगे पर दियारे की मिटी को मशीन से ड्रेजिंग कर काट कर हटाये जाएगा दियारे पर स्थित अमरी विशनपूर गाउं के पूर्वी हिसे में स्थित बैरिया धार को पुनर जीवित किया जाएगा इस धार के 90 फीसदी हिसे में अभी भी लाखो ग्यालन साफ पानी जमा है पटना मुझाफरपूर और गया में नहीं लगेंगी उद्योगिक इकाईया और गया के योजरा छेतर में स्थापित नहीं होगी इसको लेकर राश्ट्रे हरित अधिकरन प्रिंसिपल बेंच नई दिल्ली द्वारा देश में 102 प्रदोष्ट शेहरों में स्वच्छ हवा के लिए समय सीमा से संबंधित मामले की सुनवाई करते वे निर्देश जारी किया अंचल कार्याले में तीन साल से जमे कारियपालक सहायक के ट्रांसफर का जारी किया गया आदेश। के क्रिया नव्यन को ले कर नियोजित कारेपालक सहाय कापत स्थाप नावबिन अंचलों में दाखल खारज एवं अन्यमहत्वपूर्ण कारेों के निश्पादन में किया जा रहा है बिहार में अब किसानों को नहीं मिले का डीजल अनुदान पुरे देश भर में किसान का विरोध जा रही है वहीं किसानों के विरोध के बीच नितीश सरकार ने एहम फैसला सुनाया है जिसके तहट अब भिहार के किसानों को सरकार की तरफ से दिये जाने वाले डीजल अनुदान की अबधी को समाप्त कर दिया गया है यह योजरा लगभग एक दशक पुरानी थी वहीं इस योजरा को खत्म करने पर क्रिशिमंत्री अमरेंद्र प्रताब सिंग ने कहा है कि बिजली की उपलब्धिता हर गाओं में हो गई है साथ ही बिजली डीजल से सस्ती भी है इसलिए अब डीजल अनुदान की ज़रूरत नहीं है आपको बता दे किसानों को तीन सिचाई के लिए प्रती लीटर साथ रुपे की दर से अनुदान दिया जा रहा था ब्रहश्टाचार में लिप्त 644 पुलिस कर्मियों पर शुरू हुई कारवाई पुलिस मुख्याले अब अपने लापरवा पुलिस कर्मियों पर सक्ती से पेश आने वाली है पुलिस मुख्याले ने जानकारी दी है कि नियमों में कोताही और भ्रहश्टाचार में लिए 644 पुलिस अफसरों पर अनुशाष नात्मक कारवाई की गई है जो की जनवरी 2020 से लेकर नवंबर 2020 तक ही गई है पुलिस मुख्याले से मिल रही जानकारी के नुसार दो आईपियस अधिकारियों को विभाग्य कारवाई में सजा दी गई है और चौर के खिलाफ विभाग्य कारवाई फिलहाल जा रही है जिसमें बिहार पुलिस सेवा के साथ अफसरों को भी कड़ी सजा मिली है और 25 के खिलाफ विभाग्य कारवाई जा रही है 606 अराज पत्रित पुलिस पदाधिकारी और कर्मियों के खिलाफ विभाग्य कारवाई चल रही है बिहार प्रशास्निक सेवा के आठ हफसरों की हुई प्रतिन्युक्ति बिहार प्रशास्निक सेवा के आठ अधिकारियों को बिहार सरकार ने प्रतिन्युक्ति किया है इस संबन्द में समाने प्रशास्चन विभाग ने अधिसूचना जारी कर दी है बिहार लोग सेवा आयोग की तरफ से असेनिक न्यायधीश के पदो पर नियुक्ति को लेकर 31 वी बिहार नियाईक सेवा प्रतियोगिता परीक्षा का आयोजन 6 दिसंबर को किया गया है इस जिसके तहट सफल संचालन को ध्यान में रखते वे इन अधिकारियों की सुशिलमोधी के राजयोसवा के रास्टे में आई अरचन सुशिलमोधी सीधा राजयोसवा के लिए निरवाचित होने वाले थे हाला की अब उनके रास्ते में एक अरचन आगई है बीते दिन उनके निर्विरोध निर्वाचित होने का सपना धरा का धरा रहे गया जब निर्दली प्रत्याशी श्याम नंदन प्रसाद सुशेल मोधी के खिलाफ नामांकन दर्ज उन्होंने कर दिया और अब 7 दिसंबर को नाम वापस की समय सी माँ खत्म होने के बाद ही सभा के उपचिनाफ में दुल्चस्म मुकाबला देखने को मिल सकता है आने वाले 5 दिनों तक कोईलवर पुल पर परिचालन रहेगा पूरी तरीके से ठप आने वाले 5 दिनों तक भोजपुर जिले में बनना नया कोईलवर पुल बंद कर दिया गया है जिसके परिनाम सरू यानी 10 दिसंबर को केंद्रिय परिवहन मंत्री नितिन गट करी और केंद्रिय उर्जा राजय मंत्री सहारा सांसद आरके सिंग के हाथ हो करवाय जाएगा वही नया पुल के एक हिसे में बाकी बचे कारियों को पूरा करने के लिए इसे फिलहाल 5 दिनों के लिए बंद किया पूरा ने जहां अपने आवास एक अने मार्क पर उनकी प्रतिमा पर मालयारपन कर उनकी जयनती मनाई वही रास्ट्रपती स्वर गिये डॉक्टर राजीद प्रिसाद के 136 वी जयनती राजुकिये समारों के साथ मनाई गई जहां पट्णा के डीम कुमार रवी ने उनकी समाधी स्थल पर रखे रेजिस्टर पर सिंगनेचर कर उन्हें याद भी किया भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से हैं दर्जु भारत के इतिहास में 4 दिसंबर का अपना ही एक खास महत्व है क्योंकि इस दिन कई महत्वपून घटनाए घटी जो इतिहास के पन्मों में हमेश्वा के लिए दर्जो कर रह गई है 1796 में बाजी राओ द्वितिया पेश्वा न्यूक्थ हुए थे 1899 में टाइफॉइट का टी का पहली बार मनुष्य को इस बिमारी से सुरक्षुत को रखने के लिए प्रयोग किया गया था 1919 में भारत के 12वे प्रथान मंत्री इंद्रिकुमार गुज्राल का जन्म आजी के दिन हुआ था चुराग पासवान ने सभी को छे महीने तक मुख्यमंत्री के खिलाफ नहीं बोलने की दी नसीहत बिहार में मिली हार के बाद अब चुराग पासवान हार की समीक्षा करने में जुटके है जुसको लेकर बीते दिन बैठक का आयोजन करवाई गया था वहीं बैठक में चुरा टीम इंडिया को मिली जीत के बाद एक दूसरे से भिड़े वसीम, जाफर और संजय मांजरेकर भारत और आस्ट्रेलिया के बीच खेले गया मैच में टीम इंडिया को बीते दिन जीत मिली है वहीं टीम को मिली जीत के साथ ही जीत के मुख्यकारण को लेकर टीम के चुयन कर परताओं के बीच में भिड़नत शुरू हो गई है दरसल मांजुरेकर ने पहले वंडे इंटरनाशनल मैच के लिए जो प्लेंगे 11 चुना था उसमें जडेजा और पांडिया दोनों को जगए नहीं दी थी जिसके बाद उनके चुटकी लेते वे बसीम जाफर ने ट्वीट म को बेल दिलवाने के आरोप में दो NCB आफिसर को किया गया सस्पेंड, NCB ने कुछ दुनों पहले ही गांजा मिलने के बाद कोमीडियन भारती सिंग और उनके पती हर्ष लिमबाचिया को हिरासत में लिया था, हालाकि कुछ दुनों बाद ही इन दोनों को बेल मुहाया करव मगर अब इस पूरे मामले में NCB के दो अफसर पर ही गाज गिर गई है, मिली जानकारी के नुसार, NCB ने अपने ही दो अफसर को भारती सिंग और उनके पती को बेल मुहाया करवाने का आरोप लगाया है, NCB को अपने दो अधिकारियों की भूमिका संदिक लगी है, जिसमे OTT प्लाटफॉर्म को टक कर देने के लिए आया एक नया अप्लिकेशन, Netflix, Amazon जैसे OTT प्लाटफॉर्म को टक कर देने के लिए नए अप को रोल किया गया है, कोरोना के महौल में OTT प्लाटफॉर्म की मांग को बढ़ता देख, अब Global Streaming Service Stars ने भारत में Direct to Consumer OTT आप Alliance Gauge Play लांच प्लाटफॉर्म के साथ आता है, यह अप Google Play Store, Apple App Store और Amazon Fire Stick पर उपलब्ध रहेगा, आपका बता दे, Stars एक अंतरास्ट्रे स्ट्रीमिंग अप है, इसे साल 2018 में लौंच किया गया था, यह यह यूरोप, लाटिन अमेरिका, कैनडा, जापान और भारा समेत पचपन देशों मे उपलब्ध है, अब आईए जानते हैं, सराफा बजार और पिट्रोल डीजल के क्या थे भाव, अगर हम सराफा बजार की बात करें, तो सोने का भाव, 3 दिसंबर को 22 कैरट के लिए प्रते 10 ग्राम, और 44,140 रुपए था, वहीं अगर हम चांदी की बात करें, तो चांदी का प्रते के लोग 62,400 रुपए था, इसके अलावा राज़ानी पटना में पिट्रोल की कीमत 84.9 रुपए प्रती लीटर थी, वहीं लीजल 76.9 रुपए प्रती लीटर था, विहार में कोरोना मामलों को लेकर हाई कोर्ट ने जारी किया, अपना बयान बीते दिन पटना हाई क कोरोना के मामलों को लेकर अपना पक्ष रखा है, जिसके तहट कोरोना के वरतमान सिती पर कोर्ट ने टिपपणी करते वे कहा है कि यह मामला सुप्रेम कोर्ट में फिलहाल लंबित है, बिहार के लोगों की सोच बदलनी ज़रूरी है, यहां के लोग यह समझ रहे हैं कि बि पूछे के सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था उसके लिए आपका बहुत भबहुत धन्यवाद आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है रंजीत महता, दीपक कुमार, श्वेता रॉय, मृतुन जैक कुमार, राज कुमार, यादव, चक्की, रविंद्र पास्वान, अनुराधा कुमारी, निशा कुमारी, संजीत कुमार, सिंग, बाबुल कुमार, छोटो कुमार, अशोक कुमार, सदानन्दी study with ncrt books channel इसके अलावा हमारे टीम को और भी लोगों के जवाब अचे लगे हैं मगर समय क्या भाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाई लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहें हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे तो चली बठते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है आपके नुजार भारत और उस्ट्रीला के बीच खेले जाने वाले चौथे मैच में आज किसका पर राज यादा भारी है अपने जवाब हमें कमेंट करके ज़रूर बताए इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही अगर आपे वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे तो हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकान दबाना ना भूले और अगर आपे वीडियो हमारा फेस्बुक पर देख रहे उस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा ज्यादा शेयर करें धन्यवाद